हेलो दोस्तों, आज की वीडियो 28 जून के करंट अफेयर्स की होगी, जो कि सभी एग्जाम्स के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो बढ़ते हैं क्वेश्चन की तरफ। तो हमारा आज का पहला क्वेश्चन है, हाल ही में गोल्डन अचीवमेंट अवार्ड 2021 से किसे सम्मानित किया गया है? तो सम्मानित किया गया है विजय अमृतराज को। गोल्डन अचीवमेंट अवार्ड प्रतिवर्ष international tennis hall of fame और इंटरनेशनल टेनिस फेडरेशन द्वारा दिया जाता है। यह पुरस्कार लंदन में अमृतराज के सम्मान में आयोजित एक विशेष समारोह में दिया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस संगठन ने अपनी पहली ओपन टू ऑल हैकाथॉन श्रृंखला की मेजबानी करने जा रहा है? तो यह है राष्ट्रीय स्वास्थ्य राष्ट्रीय स्वास्थ्य प्राधिकरण। राष्ट्रीय स्वास्थ्य प्राधिकरण 14 से 27 जुलाई 2022 तक अपनी पहली ओपन टू ऑल हैकाथॉन श्रृंखला की मेजबानी करेगा। हैकाथॉन एकीकृत स्वास्थ्य इंटरफेस पर केंद्रित होगा और उसका उद्देश्य भारत में स्वास्थ्य स्टार्टअप पारिस्थितिकी तंत्र को संगठित करना होगा। राष्ट्रीय स्वास्थ्य एजेंसी को राष्ट्रीय स्वास्थ्य प्राधिकरण द्वारा स्थापित किया गया है। इसे प्रधानमंत्री जन आरो जन आरोग्य योजना को लागू करने के लिए स्थापित किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस देश के सुप्रीम कोर्ट ने एक महिला के गर्भपात को संवैधानिक अधिकार को मान्यता देने वाले 50 साल पुराने फैसले को चेंज कर दिया है? तो यह देश है अमेरिका। कोर्ट ने गर्भपात के संवैधानिक अधिकार को खत्म किया। अदालत ने तीन छः के मत से हुए फैसले में रिपब्लिकन समर्थित मिसिसिपी कानून को अपनाया, जो पंद्रह सप्ताह के बाद गर्भपात पर प्रतिबंध लगाता था लगाता है। अदालत ने कहा कि अलग अलग राज्य अब गर्भपात की अनुमति देने या अनुमति देने या प्रतिबंधित करने के लिए पूरी तरीके से स्वतंत्र हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य ने यूट्रिकुलरिया फुर फुरसेल्टा नामक दुर्लभ मांसाहारी पौधे की खोज की गई है? तो यह राज्य है उत्तराखंड। उत्तराखंड वन, वन विभाग की अनुसंधान शाखा द्वारा चमोली जिले की मंडल घाटी में यूट्रिकुलरिया फुरसेल्टा नामक एक दुर्लभ मांसाहारी पौधे को खोजा गया है। उत्तराखंड के साथ साथ पूरे पश्चिमी हिलाई हिमालयी क्षेत्र में यह पहली बार देखा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में भारत में नई कार आकलन कार्यक्रम एनसीएपी शुरू करने के लिए सामान्य वैधानिक नियम अधिसूचना के मसौदे को मंजूरी किसने दी है? तो ये मंजूरी दी है सड़क व परिवहन मंत्री नितिन गडकरी ने।
सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्री नितिन गडकरी ने भारत में नई कार आकलन कार्यक्रम शुरू करने के लिए सामान्य वैज्ञानिक नियम अधिसूचना के मसौदे को मंजूरी दी। भारत में ऑटोमोबाइल क्रैश टेस्ट में उनके प्रदर्शन के आधार पर स्टार रेटिंग दी जाएगी। भारत में नई कार आकलन कार्यक्रम के परीक्षण protocol global crash test protocol के अनुसार होंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य सरकार ने मुख्यमंत्री बाल गोपाल योजना को मंजूरी दी है? तो ये दी है राजस्थान ने। इस योजना के तहत कक्षा एक से कक्षा आठ तक के छात्रों को हफ्ते में दो दिन दूध उपलब्ध करवाया जाएगा। इस योजना की घोषणा बजट सत्र के दौरान की गई थी। इसका मुख्य उद्देश्य छात्रों के पोषण स्तर में सुधार करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में इंडिया इंटरनेशनल सेंटर के नए अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो नियुक्त किया गया है ये श्याम सरन जी को। पूर्व विदेश सचिव तथा परमाणु मामलों और जलवायु परिवर्तन के लिए प्रधानमंत्री के विशेष प्रतिनिधि रहे श्याम सरन जी को इंडिया इंटरनेशनल सेंटर का अध्यक्ष नियुक्त किया गया है। उन्होंने राष्ट्रीय सुरक्षा परिषद के तहत राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार बोर्ड के अध्यक्ष के रूप में कार्य किया और साल 2011 से 2017 तक आर्थिक मुद्दों में विशेषज्ञता वाले एक प्रसिद्ध थिंक टैंक विकासशील देशों के लिए अनुसंधान और सूचना प्रणाली के निदेशक के रूप में कार्य किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में एशियन ट्रैक चैंपियनशिप में रोनाल्डो सिंह ने सीनियर डिवीजन में कौन सा पदक जीता है? तो पदक जीता है इन्होंने रजत। रोनाल्डो सिंह कॉन्टिनेंटल प्रतियोगिता में रजत पदक जीतने वाले पहले भारतीय साइकिलिस्ट बने हैं। रोनाल्डो द्वारा किया गया कारनामा किसी भारतीय साइकिल चालक द्वारा महाद्वीपीय प्रतियोगिता में सर्वश्रेष्ठ था। अट्ठारह स्वर्ण, सात रजत, दो कांस्य पदक के साथ जापान जापान के पास सबसे अधिक पदक है। भारतीय साइकिलिंग टीम ने तेईस पदक अर्जित किए और एलीट फील्ड दो स्वर्ण, छः रजत, पंद्रह कांस्य में छठा स्थान हासिल किया है। कोरिया ने दूसरा, कजाकिस्तान ने तीसरा स्थान हासिल किया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में भारतीय तीरंदाज अभिषेक वर्मा और किसने तीरंदाजी विश्व कप के कंपाउंड मिश्रित टीम स्पर्धा में स्वर्ण पदक जीता है? तो जीता है ये ज्योति सुरेखा ने।
फाइनल में ज्योति और अक्षय की जोड़ी ने फ्रांस के रॉबिन जाटमा और लिसेल जाटमा की जोड़ी को हराया। विश्व रैंकिंग में तीसरे स्थान पर काबिज यह तीरंदाज अभी एक और पदक की दौड़ में है। ज्योति व्यक्तिगत सेमीफाइनल में बीजिंग ओलंपिक की कांस्य पदक विजेता फ्रांस की दिग्गज सोफी से भिड़ेंगी। नेक्स्ट आखिरी क्वेश्चन, हाल ही में किस टीम ने अपना पहला रणजी ट्रॉफी खिताब जीता? तो जीता है मध्य प्रदेश ने। मध्य प्रदेश ने बेंगलुरु के एम चिन्नास्वामी स्टेडियम में हुए फाइनल मुकाबले में इकतालीस बार की चैंपियन मुंबई को छः विकेट से हराकर अपना पहला रणजी ट्रॉफी खिताब जीता। मुंबई के बल्लेबाज सरफराज खान को उनकी शानदार बल्लेबाजी हेतु रणजी ट्रॉफी 2022 के लिए मैन ऑफ द टूर्नामेंट का खिताब दिया गया। तो ये आज के क्वेश्चन थे। अगर सेशन पसंद आया हो तो इसे लाइक शेयर कर देना, अगर नए आ गए हो कहीं से तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना। धन्यवाद।